कुछ कि अगर कोई भी ट्राइंगल है ट्रांगल के लिए है इस त्राइंगल के लिए है ये पॉसुप कॉमा वाई 3 ओके तो यहां पर सेंट्रोइट मेरा मतलब मिडल पॉइंट टेक दम सेंट्रोइट का यह मिडल पॉइंट को अपने सेंट्रोइट बोलेंगे तो इसको जी से डिनूट में कर देता हो अगर तो इसको मुझे निकालना है एक्स कॉमा वाई तो यह पॉइंट मु यह मुझे एक्स कॉमा यहां से मिल जाएगा इसमें पूट मुझे एक्जांपल लेंगे तो दो टाइप का जैसे सम्में आपके सिलिवस में दो टाइप के सम लेंगे आपको आ जाएगा यहां पे अपना सब्सक्राइब इसके पॉइंड हमें दिये और दाइंगेरम के थिसको बना सकते द्रैं पाइंग कि तिह to 2 and 8,5 इसका मुझे संट्रीय्ट निकालना है जी इसक के लिट कर ले LAU zijn O और वोई सेंट्रोइट हम जीन है निकालना है मुझे एकस कॉमा य निकालना है को तो फोर्मूला तो x1 y1 diagram में दिखा दो x2 y2 diagram में दिखा दो x3 y3 diagram में दिखा दो तो x1 कितना है यहाँ पर मेरा minus 7 x2 कितना है plus 7 plus 2 and x3 कितना है 8 okay divide by 3 यहाँ पर कुछ हो जाए तो minus 7 plus 2 कितना होता है minus 5 हो जाएगा क्योंकि subtract हो जाएगा और बड़े का sign लगेगा minus 5 हो जाएगा क्योंकि 7 में से 2 गया तो कि plus minus minus होता है न तो subtract हो जाएगा तो 7 minus 2 कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा और बड़ा कोने 7 तो 7 का sign लग जाएगा minus 5 plus 8 बचा divide by 3 तो minus plus फिर again minus हो जाएगा subtract करना पड़ेगा यहाँ पे तो 8 minus 5 कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा divide by 3 कि sign 8 बड़ा है यहाँ तो plus का sign तो plus आ जाएगा यह तो यहाँ पे 3 by 3 आ जाएगा 3 तो y1 में कितना दिया 6 and y2 minus 2 and y3 plus 5 तो 6 minus 2 is 4 and plus 5 बचा था divide by 3 4 plus 5 is 9 divided by 3 तो 3 3 is a 9 होता है 3 3 is a 9 तो 3 आ जाएगा यहाँ पे तो y equal to मुझे मिल गया 3 तो मुझे points का मिल गया centroid का मिल गया मुझे therefore therefore centroid is 1,3 this is the final answer एक और example लेंगे यहाँ पे दूसरा example ले रहे हैं तो यहाँ पे दिया है मुझे centroid दिया है centroid नहीं करना है यहाँ पे centroid given है और a,b दिया है और but c नहीं दिया है मैं पे बोला है कि find c find c बोला है ओके तो यहाँ पे सेम ट्राइंगल में अगर बनाता हो इसी तो मुझे a,b,c और g यहाँ पे मुझे दे दिया है माइनस 4,7 अब मुझे यहाँ पे g नहीं निकालना है जो नहीं दिया है और जो दिया है उसको लिख दो माइनस 14 माइनस 19 एंड भी 3,5 तो यहाँ पे सेम फॉर्मॉला यूस करेंगे जैसा हमें पता है बाइस एंट्राइट फॉर्मॉला कुझ भी देने दो फॉर्मॉला वहीं लगाएंगे कैसा है सेंट्राइट फॉर्मॉलला वशेम फॉर्मॉला एक सेंट्राइट फॉर्मॉला कैजिए है अपना एक सिक्वlair टू एक सम्स्सीन यह थे नियुकर टॉटा टू परो 사žज उे पाहले सारी हूट करदो एक सिसका होता सेंट्राइट का f ors accent जेंट्रोइट यहां पर हमें कितना दिया यह दिया जी बीच का मिडल पॉइन्ट इसका X की है मेरा माइनस फ्र है तो पूट कर हो जाएगा 3 and plus x3 कितना हो जाएगा x x उसको माहने ते divide by 3 हो गया इतना इतना करने के बाद अभी cross multiply कर देता है यहाँ पर मैं cross multiply करूँगा तो यह 3 into 4 कितना हो जाएगा 12 और minus का सहीन हो जाएगा minus 14 plus 3 plus x सारे values जो है यहाँ पर like plus 3 है वहाँ जाएगा minus 3 हो गया equal to x x यहीं पर इन दिया minus 12 plus 14 कितना हो जाएगा 2 minus 3 equal to x क्योंकि 14 minus 12 is 2 and minus 3 ऐसी आजाएगा अब 2 minus 3 2 में से minus 3 सब्ट्रेक करना तो minus 1 आ जाएगा equal to x तो x equal to मेरा आ गया minus 1 ओके तो मुझे इसका x मिल गया minus 1 अब मुझे y चाहिए य निकालने के लिए सेम फ़र्मुला मुझे पता है y equal to y1 plus y2 plus y3 divided by 3 और y यहाँ पर मेरा सेंट्रोइड का y है यह तो सेंट्रोइड का y मुझे यहाँ पर minus 7 दिया है था ना एक्स हो है था ना यह तो minus 7 दिया है मुल्टिप्लाइक करूँ है जब 7 into 3 is 21 21 माइनस आजाएगा क्यों माइनस था यहाँ पर माइनस 19 प्लस 5 equal to y plus y माइनस 21 प्लस 19 माइनस 5 equal to y अब यहाँ पर माइनस 21 में से प्लस 9 सब्ट्रेक करना है मुझे तो कितना आजाएगा 21 माइनस 19 इस 2 तो 2 आजाएगा बट साइन माइनस था यहाँ क्योंकि बड़ा 21 इसके लिए माइनस आजाएगा तो माइनस 5 equal to y माइनस माइनस इस प्लस तो एड़ हो जाएगा 7 हो जाएगा 5 into 7 बट 5 बड़ा यहाँ पर तो माइनस का साइन आजाएगा equal to y तो y मुझे मिल गया minus 7 ओके तो यहाँ पर मैं पूट कर सकता हो y equal to minus 7 तो मुझे देर्फोर यहाँ पर C का कोडिनेट मुझे का मिल गया minus 1 का माइनस इन इस इस फाइनल आंसर होप यू गाइस आप लाइक दे वीडियो प्ली सब्सक्राइब चैनल